करने वाले हैं एक्स्प्लें मॉडर्ण प्रिंसिपल्स और उसके बारे में बात करेंगे और यह बहुत इंपॉर्टन होने वाला यह लेक्षर तो इसको पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी मिल पाए उससे पहले मैं कुछ चीज़ा आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप जून 2022 में एक्जाम देने वाले हैं तो हमारे पास MCO1 से लेकर के MCO7 I mean Second Year AMCOM PLUS First Year AMCOM के सारे नोट्स रेडी हैं अगर आप नोट्स को पर्चेस करना चाहते हैं तो आप हमारे पास से पर्चेस कर सकते हैं उसके लिए सिर्फ आपको 300 रुपीज पर पेपर के हि कर सकते हैं तो आपको सिर्फ 15 रुपे ही पे करने होंगे तो आप चाहें तो इन नोट्स को आप पर्चेस भी कर सकते हैं ठीक है तो हमारे लेक्टर आज स्टार्ट करेंगे विजिज अबाउट अगरे फिर स्टार्ट करते हैं ओके दर मानेजर प्ले सब्सक्राइब करता है और यह एक तरह का पर्फेक्ट मैंजमेंट करने के लिए विजिए और दॉसे इसलिकार यह को मेंजमेंट यह नहीं होंगे तो इफिशेंटी कैसे परफॉर्म करेगा कोई भी और नेशन ठीक है जैसे कि घर है हमारा आप अगर घर का मैनेजमेंट के बारे में ध्यान दो तो घर में आपकी मम्मी जो होती है वो घर के सारे काम को करती है तो मम्मी इन केस अगर किसी दिन घर पर ना रहें तो डेफिनेटली ओलनेजर साथ को किसी भी ओट्यूर्इचर का फंक्शन करना अाइस आभ यह मेन फंक्शन ना थोड़ा हाइलाइट घर पड़ अजलता हूं तब्सटार हुट करफोंगें मैं वें इस ओड़ा हुड़ा चुछन के पढ़निग प्लैनिंग आगनिंगार अबड़ी कर्मिनि अगर सबस्क्किर पाद करें, उतके में फक्रांचल से ही होता है, इनलस्ट मेन करना, धूर्गनाज करना, फौर सबस्टपिंग करना, फिर सब्लस्थ सुरूल करना, फिर ते लिदा मेंसे क्वार नचेक्ट रखुड़ूं ज़ीज़ा ह। and again organized in such a manner that the group who is appointed to do the work does equal justice to the work assigned to them or else the whole activity will be useless. चीक है नब? तो यहाँ पर जो भी काम जिसको भी दिया गया है हर एक department पर उन सब को अपने काम को ठीक तरीके से करना बहुत important होता है उस group को उन काम को ठीक तरीके से करना important होता है तभी आप जो है अपने business को इसके अलावा जो function होते है मैनेजर के वो दो होते हैं एक होता intrapersonal एक होता intrapersonal ठीक है न तो intrapersonal में क्या के चीज़े आजाएगी leading आजाएगा, licensing आजाएगा, symbol and figurehead आजाएगा वो as a these four things हो जो है as a काम करता है intrapersonal case में informational roles यहाँ पर वो play कर रहा है intrapersonal को है तो तीन तरह के रोल, interpersonal role हो गया informational role हो गया decision roles हो गया इन तीन तरह के रोल को play करते हुए वो इन चीज़ों को करता है जैसे जब decisional roles को play करेगा तो वो initiative लेगा handle करेगा चीज़ों को disagreement होगा between the subordinates उसको वो handle करेगा जो भी resources उसके पास available हों तो उसको allocate करेगा और negotiate करेगा तो दीज़ों को प्राइमरी और important roles that a manager performs all these functions and roles are performed by the managers in order to maintain a balance balance all the levels of management तो यह सारे चीज़े पी जाके उनके द्वारा ताकि एक management अमे जो है balance बनाकर के रखा जासके हर एक level पे चाहे these functions are performed by the senior managers and high rank officers in order to maintain a balance between the work and the people तो यह जो functions जो है उनके द्वारा performed किये जाते हैं तक एक balance बनाकर के रखा जासके between the work and the people besides assigning and getting the work done through the subordinates, it becomes a duty to take care of them by giving them enough space to express themselves and work satisfactorily in the organization तो यहाँ पे सिर्फ उनको काम देने से आपको वहाँ पे काम देने के अलावा उनको proper space भी देना पड़ेगा ताकि वो लोग जो है अपने आपको express कर सके हैं तरीके से और जिस भी organization में वो काम कर रहे हैं वो satisfactorily वहाँ पे काम कर सके हैं तो जैसे कि कहते हैं ना कि पढ़ाई के साथ थोड़ी सी मस्ती जोरत होती है पढ़ाई के साथ थोड़ा खेलना जोरी होता है उसी तरीके से काम के टाइम पर भी थोड़ा सा space personal space जो है उनको मिलना चाहिए subordinates को workers को employees को मिलना चाहिए ताकि वो भी अपने problems को express कर सकें जो भी चीजें वह अच्छे तरीके से कर सकें इससे क्या होता है न कि जो बाकी के सारी employees है उनके साथ उनका जो है एक अच्छा bonding बन पाता है एक अच्छा relationship क्रिए हो पाता है dependent होते हैं लोग एक दूसरे को पर तो काम जो है वह बहुत ही अच्छे सब्सक्राइब करने के पिछे रीजन ही होता है उनको इनको इनफ स्पेस मिलता है तक कि वो सरफ काम ना करें बलकि अलग चीजें भी वहां पर करें दस managers play an important role, very important role in smooth functioning of an organization by devoting his time to the staff and giving them enough space to express and solve the issue be it official or personal, है ना? तो manager एक बहुत important role play करता है यहां पे किसी भी organization के smooth functioning में और वो एक तरी किसे अपने time को devote कर देता है तरी किसे लुटा देता है, बोल सकते हो staff और उनको enough space देने में है ना? ताक कि वो अपने issues को, अपने problems को बोलोगा, आपस में discuss करके उसको solve कर सके हैं चाहिए वो official हो या पिर personal हो इन सब चीजों के बारे में manager जो है ध्यान देता है और उनको encourage करने की कोशच करता है that whatever you are doing is doing great and industry case, you know, तो यह सारी चीज़े जो है उनके द्वारा की जाती है अगला है, yes, I agree with all the principles of management given by the Henry Foyle as they follow flexible implementation of the functions of management in the organization, ठीक है? तो यहाँ पर जो हमारा question तब उसके उपर चले आते हैं, यहाँ पर model principles की बाद की गए थी तो model principles में सबसे पहले हम लोगों ने थोड़ा सा background के बारे में जाना, ठीक है न? कि क्या-क्या होता है, और निशन में, अब हम बात करेंगे कि ऐसे konfrontal principles हैं जिसके तहर management काम करता है तो Henry Foyle एक बहुत ही बड़े management के teacher हुए है, आप बोच सकते हो या management के जानकार हैं जिन्होंने 14 principles दिये थे उन principles के बारे में ही हम बात करेंगे The principles laid down by the Foyle are general and easy to understand जो principles उन्होंने दिये थे, वो बहुत ही आसान है, बहुत ही general है और बहुत ही आसानी सा उसको समझ सकते हो They are easily acceptable and understood by the people, है न? इसको बहुत ही आसानी से लोगों के दोवारा accept किया जा सकता है और समझा जा सकता है The most salient and useful feature which has given encouraging results at all times is union is a strength तो जो most salient feature या पर जो most important बात उन्होंने कही थी Union is a strength, अगर आप मिल करके रहोगे तो उसमें ताकत रहेगी अगर आप अलग अलग करोंगे, अलग अलग हो जाओगे तो आपकी ताकत जो है घड़ जाएगी तो यहाँ पर union की बात की जा रही है साथ में मिल करके काम करने की बात यहाँ पर की जा रही है तो main features की अगर बात करें क्रूशल दिव तो दिड़क्शन इंड़ लेयर सब्सक्राइब अभी के टाइम पर जो ओवेस है और निचनल स्ट्रॉक्चर है वह बहुत ही क्रूशल हो गया है बहुत ही सिंपल हो गया है आप बोल सकते हो अभी के टाइम पर चीज़े जो है बहुत ज़्यादा करते हैं और वो अपने काम को बहुत ही अच्छी तरीके से कर पाते हैं अभी के टाइम पर चीज़ों के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाता है बाइदा और निचनल अभी के टाइम पर टाइम और काम करने का जगा है वह बहुत ज़्यादा आई है यह बहुत ज़्यादा अगला है अगला है quality is a prime objective and quantity अभी के टाइम पर लोग ज़्यादा ध्यान देते हैं quantity के ऊपर ध्यान नहीं देते हैं अभी के टाइम पर आप कितना task कितना ज़्यादा मातरा में कर पा रहे हो उस बात के ऊपर ध्यान नहीं है अभी के टाइम पर ध्यान इस बाते हैं कि आप अपने task को कितने अच्छे तरीके से कर पा रहे हो कितनी quality उसमें आप अपनी डाल पा रहे हो कितना उसको बैतर आप बना पा रहे हो उस चीज के उपर अभी ध्यान ज्यादा दिया जाता है तो जो इंक्रीज है उसकी कारण से जो कमिनिकेशन है वह बहुत ही जाना पढ़ा है उसकी कारण से जो इनफॉर्मल और लेटरल जो चीजें होती है वह बहुत ही सिंपल हो गई है इसा नहीं कि आपको हमेसा इंटम बंठन के ही बात करना है यहां पर थोड़ा सा कैजूल होकर करके काम को करना है तो यह चीज़ें पर करें पर मॉडल और जूनियर मैंजमेंट में जो बहुत ही अच्छा है जूनियर मैंजमेंट के साथ वह बहुत ही अच्छा है क्यों है ऐसा इसलिए है वह बहुत ज्यादा कॉलिफाइब करने में बहुत ज्यादा असानी होती है है इसको पर किसी भी प्रिंसिपल के लिए बहुत ज़्यादा करने वाले हैं इसके लिए बहुत ज़्यादा नेवालों इसके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा अपने काम को इस तरीके से बाटो ता कि जो जिस काम ने बहुत है आप उसको वही काम दो तो डिविजिन अब वर्क इस वेरी इंपॉर्टेंट अपॉर्टेंट इसके पास अपॉर्टेंट होगी वह उसी काम के लिए रिस्पॉंसिबल भी होगा वह उसको तरीके से काम करने के लिए उसको तरीके से काम करने के लिए इसके अलावा भी बहुत सारे प्रिंसिपल्स है इसके बारे में किकर के बात करेंगे सबसे पहला है हार्मोनी ऑफ अब्जेक्टिव्स यह नाम आपको याद रखने है उनिवर्सलिटी ऑफ मैंजमेंट उसकी निवर्सलिटी हर जेगा पर सेम होती है जो भी आपके उप्जेक्टिव्स है उसको आप हाद मनी में एक साथ मिलकर करके अशीव करने की कोशिश कर रहुए है एक इसला पॉइंट है प्रिमेशी आप अब्जेक्टिव क्यानिग जादा होगी प्लानिगा पच्छे यह सब्सक्रीगे के एक इकप्रेट फॉइश पहुत कर दो किन्तशन करने की पौशिश करके दिश्चिव करए ईकॉशिब्स चुश्चिश्म करने की कोशिश करने की करता है कि आप टीक तरीके से इभले और करता है कि आप जो है अपने यह दिए पर नुष बहुता था तो अभी ते तेकार नहीं होता है त्युकि पहले के ताइम पे कैसे करना है जो हो पता नहीं था नहीं था तू इसकी कारण से जहें इंट जहां है बहुत जाता अगा है बहुत ही दाता असॉटा आप बडिए और समय के साथ ईवेंचिली जसाके वेन आपको बताया की ज़ा जारा मजबूत हो गया है क्यूत के अदवास्मेंट के कारणी उप्रॉटीजिए रचीजिए आप बनाते हैं इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी होगी और इनोवेटर चीजएंआ पकारें हो तो जो में इंपॉर्टन कारेक्रिस्टिक बताएं गया है जिसके बेसिस पर इसके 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 होने से अच्छी और नचेंट जो है वो ठीक तरीके से ग्रोग कर पा लिए तो अपने काम में फ्लेक्सिबिलिटी होना बहुत इंपॉर्टन का करके आप कांगों ठीक तरीके से नहीं कर सकते तो यह सबसे बड़ा एक फीचर है अगया अगया है उसको अपने मीडें वांस के साफ से आपको यह थोड़ा सा फ्लेक्सिबिल बनाना पड़ता है चीजों को जो है थोड़ा बहुत आपको परनेक्शे करना होता है यूशुड भी मॉडिफाइड अप्लाइड अप्लाइड अकॉर्डिटी तो इस प्रिंसिपल से नहीं आ रहा है या आप इंप्लिमेंट नहीं कर सकते तो आपके मुहां पर चांसे रहेगा या उसमें किसी तरह का मॉडिफिकेशन आपको करने के चुरू से तो आप औरिफाइड कर सकते हो जिसका स्थ्रक्शर जैसा होता है जैसी उसकी दिद जैसा उसका उनुद होगा उसके प्रिंसिपल्स को वहां पर अप्लाई करोंगें इस बात जहां पर बोलिए यह फ्ली यहां पर बहुत ज्यादा है यह ना इस शुड भी उतिलाईज विद रिस्पक्ट टुट चींज सब्सक्राइब कर सकते हैं कि आप अपने जो भी आपके डिजाइड रिजल्स हैं उसको अचीव कर सको उनिवर्स लेटी बहुत इंपॉर्टन है तो मैंनेजमेंट होता है उसकी उनिवर्सली होती है हर एक जगह पर उसका जो है अप्लिकेशन होता है हैना में अपनेजर के लिए अपनेजर के लिए बढ़ाई जा सकते हैं अब इसके बेसे पर जो होता है ना वह अपने असानी से प्रिडिक्ट कर सकते हैं और हम लोगों ने डिसक्स किया बहुत इंपॉर्टन टॉपिक था इसामेशन के कॉंटर्व से मौटर्ण प्रिंसिपल्स हम लोगों को बताने थे और आपको स्क्राइब कर सकते हैं इसके नोट को सकते हैं इसके प्रोवाइड यू आपको चाहिए होगा बिलते हैं लिए वीडियो में अपना ख्याल रखिए बाबाई कर दो